तो क्या-क्या वो कारण है जिस वजह से Break-up होने की संभावनाएं सौ गुना बढ़ जाता है। जहां आपने सही सुना, सौ गुना बढ़ जाता है। तो आज मैं आपको तीन मेन reason बताऊंगी जिस वजह से Break-up होने का संभावना हंड्रेड परसेंट बढ़ जाता है। और ये गलती अगर आप करते हो तो आप लिख के ले लो, आपका भी Break-up बहुत जल्द हो जाएगा। तो इसीलिए ये वीडियो में जो भी मैं कह रही हूँ, जो भी मैं बता रही हूँ, जो भी मैं पॉइंट बता रही हूँ, ये अपने पार्टनर के साथ मत करना, फिर आपके रिलेशनशिप जो है ना सेफ एंड सिक्योर रहेगा और Break-up होने का चांसेस एकदम से घट जाएगा। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं क्या-क्या वो तीन मेन reason है जिस वजह से बहुत ही प्यारे प्यारे रिलेशनशिप जो है ना Break-up में पहुंच जाता है। तो पहला जो पॉइंट है ये है, आप लोग Break-up से डरते हो। अगर आप Break-up से डरोगे तो आप लिख के ले लो, आपका Break-up होके ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत गहरी reason है, एकदम माइक्रो लेवल ऑफ साइकोलॉजी का सत्य है, इसको समझ लो। अगर आप Break-up से डरोगे तो आपका जो रियल नेचर है वो कभी भी आप अपने पार्टनर के सामने सही से एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे। आपको हमेशा डरे डरे सहमे सहमे रहना पड़ेगा। आप हमेशा ये सोचोगे कि मैं ये चीज़ कह दूँ तो शायद Break-up कर लेगी, या फिर मैं ये चीज़ कह दूँ तो वो Break-up ना कर ले। तो ये जो डर है, इस डर के वजह से आप अपने अंदर की जो नेचुरल जो ब्यूटी है उसको आप एक्सप्रेस ही नहीं कर पाओगे। अभी आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, आप लोग समझ जाओगे। मान लो आप कहीं पे गाना गा रहे हो और आप एकदम बंदूक के नोक पे गाना गा रहे हो, मतलब आपके सर पे बंदूक लगाया हुआ है और आपको बोल रहा है अच्छा गाना नहीं गाएगा तो मैं गोली मार दूंगा, ठीक है। इस टाइम आपका गाना फिर कैसे निकलेगा? और ऐसा एक सिचुएशन समझो, एक खुला आसमान है, एक समुंदर किनारा है, ठीक है, और सांझ के टाइम हो रहा है, फूलों की खुशबू आ रहा है और अब बिल्कुल आप अकेले हो और आपको इच्छा हो रहा है कि आप गाना गाओगे। तो ये दो सिचुएशन में आप खुद ही बता दो कि कौन से सिचुएशन में आप अच्छे से गाना गा पाओगे। अपने अंदर की जो ब्यूटी है उसको गाने के माध्यम से आप कौन से सिचुएशन में अच्छे से बाहर निकाल पाओगे। डेफिनेटली जो बीच का सिचुएशन है उसी पे है ना। बंदूक के नोक के ऊपर आपको हमेशा डर रहेगा कि मैं गलत गाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा, और, और आप डरे डरे सहमे सहमे आप कैसे गाओगे, आपको गाना सही से आएगा ही नहीं। सेम यही सिचुएशन होता है अगर आप Break-up से डरते रहोगे कि मैं ये कह दूं तो Break-up ना हो जाए, मैं वो कह दूं तो मुझे छोड़ के ना चला जाए, तो आप अपनी जो रियल ब्यूटी है उसको एक्सप्रेस ही नहीं कर पाओगे। और वहाँ पे क्या होगा आप समझ लीजिए, बहुत दिनों तक आपके अंदर ये जो एक्सप्रेशंस है वो दबा हुआ रहेगा, इस वजह से आप अंदर ही अंदर खोखले बनते जाओगे और अंदर ही अंदर आप चिड़चिड़े बनते जाओगे, ठीक है। और वही चिड़चिड़ापन आपके बिहेवियर में फिर झलकेगा। आप गुस्सा करोगे, आप झगड़ा करोगे, फिर आपको उस टाइम में अपने आप के ऊपर कंट्रोल ही नहीं रहेगा। उस टाइम आप कितना भी रोको खुद को, आपको पता है कि मैं झगड़ा करूंगा, गुस्सा करूंगा, लेकिन Break-up हो जाएगा, लेकिन फिर भी आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाओ, क्योंकि इतने दिन तक आपके अंदर जो भी चीज़ ऐसे दबा हुआ है वो भला कितना दिन रहेगा, ठीक है। तो इसी वजह से आपको कभी भी Break-up से डरना नहीं चाहिए। आप ऐसा समझो कि हम लोग रिलेशनशिप में हैं, अभी हम खुशी से रिलेशनशिप को एंजॉय करेंगे, इसके बाद वाली चीज़ तो आपको सोचना ही नहीं चाहिए कि अगर Break-up हो जाए तो क्या होगा, अगर वो मुझे छोड़ के चला जाए तो क्या हो जाएगा, अगर वो मेरे साथ ना रहे तो क्या हो जाएगा, अगर थर्ड पर्सन आ जाए तो क्या हो जाएगा। तो ये जो चीज़ है ना, ये सारे फ्यूचर का चीज़ है और ये चीज़ अगर आप सोचोगे तो आपका प्रेजेंट मोमेंट भी ख़राब हो जाएगा, ठीक है। और प्रेजेंट मोमेंट जैसे ख़राब होगा, धीरे धीरे आपका फ्यूचर भी ख़राब होगा। इसलिए आप सोचो ही मत, आप अपने प्रेजेंट मोमेंट में अपने पार्टनर के साथ हो तो इसी चीज़ को एक्सेप्ट करो और इसी चीज़ को जो है ना एंजॉय भी करो। और आप ऐसा सोचो कि जो होगा फ्यूचर में देखा जाएगा, अगर ऐसा कुछ सिचुएशन आए तब सोचेंगे, तब हमारा दिमाग कहाँ जाएगा, कहीं पे चला तो नहीं जाएगा ना, हमारा साथ ही रहेगा। तो उस टाइम सोच लेंगे कि अगर कुछ बुरा सिचुएशन आए तो हमें क्या करना है। अभी वो बुरा सिचुएशन सोच के हमारा आज हमारा प्रेजेंट मोमेंट को ख़राब नहीं करना है। तो ये हुई आपकी पहली मेन reason कि आप Break-up से डरते हो और इसी वजह से ही आपका Break-up का चांसेस जो है ना हंड्रेड परसेंट बढ़ जाता है। दूसरे नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरे नंबर पॉइंट है, अगर आप किसी से प्यार करते हो और आप बहुत ज़्यादा उनसे अटैच्ड हो जाते हो, मतलब बहुत ज़्यादा, अगर आप बहुत ज़्यादा कुछ भी करोगे तो वो चीज़ ख़राब हो जाता है। एक दिन गौतम बुद्ध से उसका एक शिष्य ने पूछा कि भगवान जहर क्या होता है? गौतम बुद्ध ने जवाब दिया, कोई भी चीज़ जब अति हो जाए तब वो जहर हो जाता है। अगर मान लो ये जो पानी आप पी के ज़िंदा रहे तो यही अति पी लोगे, मतलब एक ही दिन में आप 20 लीटर पानी पी लोगे एक ही टाइम में, तो तुरंत ही आपका मरने जैसा हाल हो जाएगा, है ना। तो कोई भी चीज़ अगर अति हो जाए तो वो चीज़ जहर हो जाता है। और अगर आपकी अटैचमेंट अपने पार्टनर के प्रति अति हो जाए, बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो जाओगे तो ये चीज़ जहर बन जाएगा। अब कैसे बनेगा मैं आपको बताती हूँ। अगर बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो जाओगे, हमेशा आप उसको कॉल पे कॉल करते रहोगे, हमेशा कि बाबू खाना खाए हो, क्या कर रहे हो, सोए हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, हमेशा आप उसके पीछे लगे रहोगे और आपको हमेशा लगेगा कि मैं उसको प्यार करता हूँ या फिर मैं उसको प्यार करती हूँ तो मेरा हक बनता है कि मैं उसका केयर करूँ, मैं उसका ध्यान रखूँ। और हमेशा आपके मन में डर चलेगा कि ये जो पार्टनर है जिसको मैं इतना ज़्यादा प्यार करता हूँ वो कहीं मुझे छोड़ के ना चले जाए। ये जो टेंशन है ना आपके अंदर लगा रहेगा और इस टेंशन की वजह से आप उसका जीना हराम कर दो। आप उनको दिन में सौ सौ बार कॉल करोगे, हज़ार हज़ार मैसेजेस भेजोगे, हमेशा उसके साथ आप मिलने की बात करोगे, हमेशा उसको शक के बात करोगे कि तुम किसी और की तरफ तो नहीं देख रहे हो, तुम किसी और के लिए मुझे तो नहीं छोड़ के जाओगे, तुम्हारे मन में कोई और तो नहीं है। ये जो चीज़ आप हरकतें करते हो ना, इससे सामने वाले का जो है ना जीना मुश्किल हो जाता है। आप अपने आप को उस सिचुएशन में कल्पना करके देखो कि अगर आपके साथ कोई ऐसे बिहेवियर करता है तो आपको कितना बंदिश फील होगा, ठीक है। तो यही चीज़ आप अपने पार्टनर के साथ कर देते हो अगर आपके अटैचमेंट अति हो जाए तो। तो हमेशा याद रखना अटैचमेंट सही है, लेकिन अति कभी मत होने देना, तो फिर आप Break-up की तरफ बढ़ रहे हो। तीन नंबर पॉइंट में आ जाता है कि तीन नंबर क्या मेन reason है जिससे कि आप अपने Break-up को बुलावा देते हो, न्योता देते हो। और ये है आप अपने पार्टनर को अपना हक समझ लेते हो, अपना अधिकार समझ लेते हो। मतलब आप प्यार कर लिए तो आपको लगेगा कि ये बस अब मेरा हो गया, उसको मतलब रून बीन के आप मतलब कब्जा कर लिया जाए। तो ये जो चीज़ है ना, ये आपकी बहुत बड़ी थर्ड गलती है। अगर आप किसी को भी अपना अधिकार समझ के उसके ऊपर आप टॉर्चर करोगे, अभी आपको टॉर्चर नहीं लगेगा, आपको तो प्यार लगेगा, लेकिन जिसको कर रहे हो, जिसके ऊपर कर रहे हो, उसको टॉर्चर लगेगा। तो इस तरह से अगर आप किसी को भी टॉर्चर कर रहे हो अपना हक समझ के, अपना अधिकार समझ के, तो डेफिनेटली वो आपसे हो जाएगा, इरिटेटेड हो जाएगा, वो आपसे छूट के कहीं और जाना चाहेगा। अगर आप एक चिड़िया को प्यार करते हो और उसको आप एकदम बंदी बना के रखते हो और आप अच्छा दाना पानी डालते हो और आप उसको प्यार से रखते हो, लेकिन वो चीज़ चिड़िया को अच्छा नहीं लगता है। उसको क्या पसंद है? उसको आज़ादी पसंद है, उसको खुले में उड़ना पसंद है, उसको अपनी ज़िंदगी को जीना पसंद है, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना पसंद है। लेकिन आप सारी चीज़ें बंद कर देते हो, इसलिए जितना भी आप प्यार करो, जब भी उसको मौका मिलेगा वो आपके हाथ से उड़ के चली ही जाएगी वो चिड़िया, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप अपने पार्टनर को इस तरह से रून बीन के एकदम कब्जा कर लोगे, अपना हक समझ के उसको सांस तक नहीं लेने दोगे, तो जैसे उसको मौका मिलेगा, कोई बेटर ऑप्शन मिलेगा, वो आपको छोड़ के जाएगा ही जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ऐसे इंटरेस्टिंग love tips के वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो SreeparnaSree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा लीजिए। अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।